आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये मेरा जो एक पौधा है, इसकी जड़ें इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं। इस गमले में पिछले छः सात साल से है, लेकिन अब इसकी जड़ें बढ़ गई हैं तो इसने गमला तोड़ दिया है, मतलब खुद ही गमले में दरार आ के गमला टूट गया है। तो मुझे इसका गमला चेंज करना है, एक तरह से कह सकते हैं रिपोर्ट करना है इसको दूसरे गमले में। तो ये गम, बड़ा गमला मेरे को चाहिए। इसमें मैंने जिसमें कंपोस्ट बनाया था किचन वेस्ट से, तो ये वही गमला है। तो आज मुझे इसे खाली करना है, तो इसमें से ये खाद मैं निकाल दूंगी। और ये खाद बन के तैयार हो गई है, क्योंकि पिछले एक डेढ़ महीने से मैंने इसमें नहीं डाला है, मैं दूसरे में इकट्ठा कर रही हूँ अब वेस्ट को। और ये आप मैं आपको दिखाती हूँ, देखो, क्योंकि ये जैसे बनी है खाद तो ये नीचे बैठ जाती है, तो इजीली नहीं निकलती है, तो इसलिए मैंने खुरपे से निकाल रही हूँ इसको। और इसमें कोई कीड़ा नहीं है एक भी, और ना ही किसी तरह की बदबू है। ये इतनी अच्छी बन के तैयार हुई है। अभी आप देख सकते हैं मैं निकाल रही हूँ तो गिल्ली भी नहीं है, पूरा मट्टी बन गई है मतलब। और किचन का पूरा वेस्ट वीडियो देखी होगी आपने, उसमें देखा है कि मैं कैसे इसमें पूरा किचन का वेस्ट डालती थी और ये बहुत अच्छी खाद बन के तैयार हुई। तो अब मुझे इस गमले की ज़रूरत थी तो इसलिए मैंने ये निकाल लिए। इसको मैं अभी जैसे सितंबर है ना, तो इस महीने में आपको अपने पौधों में खाद लगानी चाहिए। अक्टूबर में भी आप पंद्रह अक्टूबर तक लगा सकते हो, उसके बाद नहीं, क्योंकि जब सर्दी पड़ने लगती है तो फिर पौधे ना सो जाते हैं, तो फिर उन्हें आप कितना भी खाना दे दो वो नहीं इस्तेमाल करते उसका। तो ये अच्छा मौका है कि आप अपने पौधों में अच्छे से fertilizer लगाएं, इस तरह की कंपोस्ट खाद या गोबर की खाद जो भी आपके पास हो आप वो लगा सकते हैं। तो अभी पहले मैंने गमला खाली कर लिया है और इसकी मैं जो पेड़ है एक्स्ट्रा पत्ती काट दूंगी, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा हो रहा है। तो पहले इसकी सारी एक्स्ट्रा पत्ती काट के रखूँगी, उसके बाद इसे इसमें रिपोर्ट करूँगी और उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक liquid fertilizer जो मैं अपने पौधों को दूंगी आज, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, तो जब मैं बताऊंगी कि मैं कौन सा fertilizer अपने पौधों को दे रही हूँ। इन पत्तियों में कांटे होते हैं काफ़ी बड़े-बड़े, और चाकू मैंने ले रखा था बहुत छोटा सा, तो बड़ी मुश्किल हो रही थी काटने में, लेकिन मैंने फिर भी कर दिया है। और इसकी आपको मैं जड़ें दिखाऊंगी कितनी ज़्यादा, मतलब इस गमले में, पूरे गमले में मट्टी ही, जो मट्टी थी मट्टी तो बिल्कुल नहीं बची, जड़े ही जड़े हो रही हैं। देखो चाकू चल नहीं रहा, इतना ज़्यादा ठोस हो रही हैं ये जड़ों से। मैंने सोच रही थी कि नीचे नीचे से थोड़ा सा काट देती हूँ तो, लेकिन ये हो ही नहीं पा रहा था, पॉसिबल ही नहीं था, कट ही नहीं रही थी जड़ें। फिर मैंने सोचा अगर ज़्यादा कोशिश करूँगी तो कभी पौधा मर जाए, तो फिर मैंने ऐसे ही छोड़ दिया इसको। देखो मैं आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ, देखो आप कितना मट्टी बिल्कुल ख़त्म हो गई है इसमें, बस जड़े ही जड़े हैं।
तो जब इसको रूट बाउंड होना भी बोलते हैं, तो इसलिए अब मुझे बड़े इसमें लगाना पड़ेगा गमले में, नहीं तो पौधा ख़राब हो जाएगा। क्योंकि इससे छोटे में लगाऊंगी तो फिर ये उसमें ये फिट होएगा जितना इसका ये है जड़ें, तो फिर ये डेवलप नहीं हो पाएगा, तो इसलिए बड़े में लगाना ही पड़ेगा मेरे को इसको अब। तो अब मैं कंपोस्ट को चेक कर रही हूँ। जो इसमें धागा जैसे माला वगैरह डाली थी ना, वो जो फूलों की माला थी, तो उनके धागे हैं, कुछ लकड़ियाँ हैं, मतलब ये जैसे गार्डन वेस्ट निकलता था वो भी मैं इसमें डालती थी। तो लकड़ियाँ कई बार नहीं गल पाती पूरी तरह से, जो पत्तियाँ होती हैं, जो सब्जियों के छिलके होते हैं वो जल्दी गल जाते हैं। और इस गमले में मेरा एक पौधा था, बंदरों ने फाड़ दिया तो पौधा तो सूख गया था। तो इसमें मट्टी है जो वो मैं यूज करूँगी, क्योंकि मट्टी की थोड़ी सी परेशानी हो जाती है, क्योंकि मट्टी इतनी होती नहीं है। तो बस ऐसे ही जो भी पौधा सूख जाता है उसकी मट्टी यूज कर लेती हूँ नेक्स्ट में लगाने के लिए। और कुछ इसमें से ये, तो ये इस मट्टी में इतना ही मैंने ये खाद डाल लिया है और इसे गमले की तली में डाल दूँगी पहले मैं, उसके बाद वो पौधा रखूँगी और फिर उसके साइडों में थोड़ी सी ये जो खाद बनी है इसको डाल दूँगी। पौधा बहुत सुंदर लगता है ये, ये चाइना पाम बोलते हैं इसको। अब ये इसमें कई साल चल जाएगा, कई साल तक ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसका ये मतलब गमला रिपोर्ट करने की। और ये अगर आपको कोई भी पौधे की रिपोर्टिंग करनी है तो ये बहुत अच्छा समय है, इस समय आप कर सकते हैं। अभी एक डेढ़ महीना, एक डेढ़ तो नहीं, एक महीना मान लीजिए, पंद्रह अक्टूबर तक कर सकते हैं आप। सर्दियों में कोई भी पौधा नहीं करना चाहिए रिपोर्ट। और Fertilizer देने का तो ऐसा है, बारिश के बाद जितनी जल्दी, मतलब अब बारिश चली गई है तो बारिश के बाद ही Fertilizer दिया जाता है पौधों को। देखो मट्टी का जुगाड़ मैं इस तरह कर रही हूँ, जो भी गमले बंदरों ने तोड़ दिए हैं, पौधे उनके सुखा दिए हैं, तो वो मट्टी मैं इसमें डाल दूँगी, क्योंकि एक्स्ट्रा मट्टी मेरे पास इस समय है नहीं। तो इसी से मैं इसको कवर करूँगी पूरे को, जो भी मट्टियाँ रखी हैं। और ऐसा नहीं है कि सारे पौधे चले जाते हैं, कुछ ऐसा भी है जो समय के साथ सूख जाते हैं। ये फर्न का पौधा था मेरा, ये भी सूख गया है, तो इसका भी मैंने मट्टी इसी में डाल दी है सारी। इस काम में मुझे एक घंटा लग गया इस गमले को इसमें ट्रांसफ़र करने में। देखो मैंने ये पूरा कंप्लीट हो गया है, पूरा भरा तो नहीं है ऊपर तक क्योंकि मट्टी नहीं है और, लेकिन फिर भी अब इतना हो गया है कि इसकी जड़ें दिखाई नहीं दे रही है। और ये सारा वेस्ट मैं इकट्ठा कर दूंगी एक जगह, क्योंकि कल रेनू आएगी वो इसको डाल के आएगी। अभी तो मैंने बस पौधा रिपोर्ट कर दिया है। इसको टूटे हुए दो दिन हो गए थे, लेकिन मुझे समय नहीं मिल पा रहा था, तो आज जब समय मिला तो मैं चलो भाई आज कर देते हैं इसको।
इस जो भी यहाँ पे मट्टी है इसमें से पौधे में से निकली, इसमें से मैं वेस्ट सारा निकाल के एक तरफ रख दूँगी और ये मट्टी भी मैं इसी में डाल दूँगी। ये बिल्कुल साफ मट्टी है तो ये इसी में मैं डाल देती हूँ। और अभी मैं आपके साथ जो fertilizer शेयर करूँगी आपके पौधों के लिए वो बहुत अच्छा है और बहुत ही सस्ता है। तो अगर आप चाहते हैं तो एक बार आप लगा के देखें उस वाले fertilizer को। मैं लगाती हूँ तो पौधे बहुत अच्छे हरे हरे हो जाते हैं उससे और बिल्कुल भी महंगा नहीं है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी दे देती हूँ। और मेरे कई गमले मतलब कई पौधे बड़े हो रहे हैं जिनका गमला चेंज होना है, लेकिन जब तक पौधा ना खुद गमले को नहीं तोड़ता तो <laughs> ये लगा रहता है कि अभी और थोड़े दिन चला लें चला लें, लेकिन जब गमला कहता है कि नहीं मुझे बड़ा घर चाहिए तो फिर तो देना ही पड़ता है। अब देखो ये है fertilizer, ये जो मैं इस मग्गे में ले रही हूँ आप देख सकते हैं, इसको कहते हैं सरसों की खली, मतलब पशुओं को डालते हैं इसको। सरसों का तेल निकलता है ना तो ये खली बच जाती, तेल निकल जाता है, सरसों की खली बोलते हैं इसको। तो इसको मैं भिगो दूंगी पानी में। तो मैंने ये एक मग्गे से कम ली है। आपके पौधे अगर थोड़े हैं तो आप बहुत थोड़ी सी लें, आधा कटोरी, और उसे एक लीटर पानी में भिगो के छोड़ दें। तो मैंने ये एक मग्गा ली है और तीन से चार लीटर पानी में मैं इसको भिगो के छोड़ दूंगी कम से कम छत्तीस घंटे के लिए। मतलब छत्तीस भी नहीं तो चौबीस घंटा तो आपको छोड़ना ही है। जैसा आज भिगोया तो कल उसी टाइम आपको इस्तेमाल करना है। देखो ये देख सकते हैं आप, मुझे भिगोए हुए इसको डेढ़ दिन हो गया है, मतलब आप छत्तीस घंटे के आसपास मान सकते हैं। तो ये मैंने इस तरह का लिक्विड बन गया इसका। और ये फर्मेंट होनी बहुत ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि भाई फूल जाए तो आप तुरंत दे सकते हैं इस पौधों को, ऐसा नहीं है, इसको भिगो के छोड़ना ही होता है तभी आप लगा सकते हैं। तो इसे अच्छे से मैंने घोल लिया है और ये चार मग्गे के आसपास है। तो अब मैं क्या करूँगी, एक बाल्टी पानी लूँगी, साफ पानी आप ले लें, ताज़ा साफ जैसा भी है टंकी का। तो एक बाल्टी में एक पानी भर लें आप और इसमें हमें मिलाना है एक मग्गा। तो ये एक मग्गा आप मिला लें, अच्छे से हिला लें मिलाने से पहले, नाप के ही मिलाना है, ऐसा नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा लगा देते हैं ना तो उससे फंगस लग जाती है पौधों में।
ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी, नहीं तो जहाँ पे पशुओं के लिए चारा वगैरह मिलता है वहाँ भी मिल जाएगी। तो एक बाल्टी में एक मग्गा आपको ये मिलानी है और अब इस पानी को अपने पौधों में लगा देना है। आप हर तरह के पौधे में इसे लगा सकते हैं, मनी plant में या कोई भी आपका जो भी पौधा है आपके घर में, सब में इसे लगा सकते हैं। हाँ, इतना है, थोड़ी सी स्मेल आती है। जो लोग, जिन लोगों ने मतलब कभी इसका इस्तेमाल नहीं किया, जैसे हम तो ऐसे हैं कि हमारे तो मायके में भी पशु रहते थे और ससुराल में भी, तो हमें तो पता है कि इसका इस्तेमाल किस तरह करते हैं, तो हमें तो इतनी ज़्यादा स्मेल नहीं आती। लेकिन जिन जो लोगों के यहाँ पशु नहीं रहते उन्हें स्मेल थोड़ी आ सकती है इसमें से। अगर आप इसे लगाएंगे तो आपके पौधे बहुत अच्छे हो जाएंगे। और आप इसे महीने में एक बार दे सकते हैं अपने पौधों में। हालांकि मैं अब की बार काफ़ी टाइम के बाद दे रही हूँ, पूरी बरसात निकल गई, मैंने ये वाला fertilizer नहीं दिया पौधों में, क्योंकि बारिश ठीक ठाक हुई थी तो पौधे गिल्ले ज़्यादा रहते हैं, तो इसलिए नहीं दे पाई ना जी। ये बारह इंची वाले जो गमले होते हैं इसमें आप एक मग्गा दे सकते हैं। जो ज़्यादा बड़े गमले होते हैं उसमें आप दो मग्गे दे सकते हैं। बड़े पौधों में मतलब दो मग्गे और छोटों में एक मग्गा। और जो बहुत छोटे पौधे हैं, बिल्कुल छोटे से उसमें हैं गमले में, उसमें आप थोड़ा सा दे सकते हैं, आधा गिलास के आसपास। तो इस तरह आप जब भी आपका पानी ख़त्म हो जाए, एक बाल्टी भरे, उसमें नाप के एक मग्गा मिला लें। और ये इतना बना था कि यहाँ जहाँ ये पौधे लगे हुए हैं मेरे, इनमें सारों में आ गया, दोनों बालकनियों में आ गया है, नीचे वाले पौधों में नहीं आया। नीचे वालों के लिए मैं दोबारा से बनाऊंगी, वहाँ के लिए नहीं बचा था। तो ऐसे करके मैंने सारे अपने पौधों में ये fertilizer लगा दिया है। तो आप भी इसी तरह लगा सकते हैं। और ये आपको मिल जाएगा पशुओं के लिए, जहाँ जहाँ पे चूरी चोकर मिलता है तो वहीं पे ये खल भी मिल जाती है, ये लूज भी मिल जाती है। तो मैंने तो दो किलो ला के रख रखी है, ये बीस या पच्चीस रुपये किलो आई थी। और नहीं तो आप अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे कहीं सर्च करेंगे ना सरसों की खली, तो वहाँ भी आपको ये मिल जाएगी, वहाँ पे भी। लेकिन ऑनलाइन महंगी मिलती है और लोकल शॉप से अगर आप लेंगे तो आपको थोड़ी सस्ती मिल जाएगी, बस इतना है। और ये दो किलो बहुत दिन चल जाती है, ज़रूरी नहीं कि दो किलो लें आप, अगर लोकल शॉप से ले रहे हैं तो आप इसको एक किलो या आधा किलो भी ले सकते हैं। तो अगर आपको अपने पौधों में fertilizer लगाना है बिल्कुल सिंपल, तो आप इसे लगा सकते हैं। और नहीं तो आप एक उपला ले लें, उपले को दो से तीन दिन के लिए एक बाल्टी में भिगो दें फोड़ के, और उससे जो पानी तैयार होगा उस पानी को भी आप अपने पौधों में लगा सकते हैं। उपला, कंडा, मतलब जो भी आपके यहाँ बोलते हो, तो उपले को आप पानी में भिगो के छोड़ दें और उसे, उस पानी को अपने पौधों में लगा दें, वो भी खाद का ही काम करता है।
तो मेरा ये जितना मैंने खल भिगोई थी उससे चार बाल्टी पानी तैयार हुआ था। तो चार बाल्टी सारे पौधों में एक एक मग्गा करके, किसी में एक मग्गा लगाया, किसी में दो लगाया, किसी में आधा ही मग्गा लगाया। तो मैंने ये अपने सारे पौधों में लगा दिया है। इसका रिजल्ट आपको चार पाँच दिन बाद ही दिखने लगता है, पौधों पे रंगत आ जाती है बहुत अच्छी। और देखो ये खल मैंने अभी यहाँ धूप में ही सुखा रखी है, क्योंकि बारिश में अंदर रखी थी तो थोड़ी सी वाइट वाइट सी हो रही थी, तो जब मैंने भिगोई थी तो बाकी जो बची थी वो यहीं सुखा दी थी। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और channel पर पहली बार आएँ तो channel को सब्सक्राइब कर लें। और आप मुझे बताएं कि आप mere channel पर कैसी वीडियो देखना चाहते हैं, तो मैं उसी तरह की वीडियो पे काम करूँगी। और सारे ही पौधों में दवाई लग गई है, मतलब fertilizer लग गया है। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और त्योहारों को एंजॉय करिए।